एंटिरो लैटो सिस्टम हमने देख लिया कि पीन की संसेशन है वह में किस तरह से परसीव होती है अब यह देखने हैं कि हम पेन को मॉडिलेट किस तरह से कर सकते हैं पेन की मॉडिलेशन का मतलब है कि पेन को ज़्यादा या फिर उसे डिप्रेस करना उसे कम करना वह दो तरीकों से होता है एक है गेट कंट्रोल दियूरी और दूसरा है अनलजी इसके सिस्टम पहले हम गेट कंट्रोल दियूरी को देख लेते है तो यह तो था अब इसके लिए पाथवे देखने है लेकिन अब gate control theory में क्या है जब हमें कोई चोट लगती है तो हम फॉरण वहाँ पर rub करना शुरू करते हैं वो रब करने से हमारी जो pain होती है वो कम हो जाती है अब ये gate control theory उसका answer देती है कि रब करने से हमारी pain कम क्यूं हो जाती है देखें यहां से यह dorsal column middle minuscal pathway जो हमारी fine touch क अब वैसे तो हमने यह देखा था कि उपर लेके जा रहा है लेकिन अपना एक fiber जो है यह जो inter neuron है उसके पास भी लेके जा रहा है उसको ज़रा यहां पर हम देख लेते हैं यहां पर बढ़ा करके आराम से हम देख लेंगे तो यह जो है fast pain यह slow pain के लिए fiber वो easiness के लिए हमन अब डॉर्सल कॉलम मीडे में इसकर अपनी fine touch वाली feelings उपर लेके जा रहा था तो इसने अपना एक fiber यहां पर दिया इस inter neuron पर यह इस inter neuron को stimulate करेगा यह inter neuron जब stimulate होगा तो यहां पर यह गाबार रिलीज करेगा यह गाबर जिक fiber inter neuron यह pain की feeling को देख यहां इसने negative feedback यहां पर द पहला है पैरी इक्विडडेक्टल ग्रे अरिया में बता कि थर्ड वेंट्रिकल से यहां पर एक्विड़क्ट व शिल्वेस निकलती है उसके around gray matter होता है तो यह एक्विडक्क की around gray matter है इससे कहते है पैरी इक्विडेक्टल gray matter यह NLCC system के अंदर involve होता है दूसरे है पैरी व सब्सक्राइब करते हैं इसे जगा के रखते हैं यह सब्सक्राइब होते हैं अब देखें जब भी हमें ज्यादा फील होना शुरू हो जाती है तो हमने पहले देखा था एंटियरो लैटरल के अंदर कि हमारे लिम्बिक सिस्टम को भी स्ट्यूमिलेट कर देता हैं जाके सिंगूलेट गारिस को जब वो कर रहा था मैंने देखा था कि हमारे पराइटल कॉर्टेक्स को भी जाके वह स्ट्यूमिलेट कर रहे हैं वह इंसिलर कॉर्टेक्स को भी जाके स्ट्यूमिलेट कर रहे हैं तो यह स Spino-Mesencephalic Tract. Spino-Mesencephalic, मैं पहले बदाय था कि अंदर से ये भी निकलता है, जो कि पैरी-कुड़क्टल ग्रेय आरिया के पास आता है. यहां पे जा के इस पैरी-कुड़क्टल ग्रेया को जा के स्ट्विमिलेट करेंगे, यह तीनों. स्ट्रक्टेस को स्युलेट कि रहेंगे पहला देखिए यह इसने लोकोस स्युलीट किया डूसरा इसने जाके रेकिलर स्युलेकिलरेंशन को स्युलेयट किया तीसरा इसने जाके रेफ데 मैंगनस को जाके स्明 forearm कि निक्लइस्स च्रेमयिट को निरुटर कॉन से निरों ट्रांस्मिटर्ट करते हैं ? जो प्यूकर वाला प्राइब निरो ट्रांस्मिटर्ट रेलीज करते है यह लोको सिरुलिस नौर अपिनफरीन को रिलीस करता है और यह रेटिकुलर फ़रमेशन वाला और रेफे मेगनस वाला यह फाइफ फाइड ऑक्सी टिप्टोमीन या फिर सिरोटनिंग को रिलीस करता है यहां पर अंडर जीनिस ओपेट के तोर प्रेक करते हैं और यहां पर पेइन को इनिबिट करते हैं अब जरा टाइप सी फाइबर और यह डेल्टा फाइबर के अंदर डिफरेंस देख लेते हैं अब इनके अदर ऐसे क्या डिफरेंस है कि टाइप सी फाइबर स्लो पेइन को करते हैं और यह फास पेइन को करते हैं एक तो इनके अंदर यह एक्सानाब्स और यह जो है यह ग्लूटामेट को रिलीस करते हैं तब यह जो है जो है इसलो पेइन को और यह फास्स पेइन को करता है यह लाइटली मैं अदिन हैवी मेलेटी तो यह इनके डिफरेंस होगे कुछ यहाँ पे हमारा पीन मॉडिलेशन कातम होगा क्लिनिकल समयन पे